जागरंजोश.com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ सायत सौबान इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के करेंटा फेर से क्या कुछ सवाल बनाया जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और उन से रिलेटेड कुछ की फ्राक्स के बारे में भी जानेंगे, तो चले शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ भारत के सुनीर कुमार ने एशिया एकुष्टी चैंबिंशिप के पहले दिन ग्रीको रोमन के 87 किलोग्राम भारवर के फाइनल में कौन सा पदक जीत कर इतिहास फ्रच दिया इसका सही जवाब है स्वन पदक यहाँ पर दोस्तों आपको पता जाते हैं कि जो सुनीर कुमार हैं उन्होंने ग्रीको रोमन प्रत्योगिता में 27 साल बाद कोई गूल्ड मिडल भारत को दिलाया है और सुनीर कुमार ने 87 किलोग्राम वर के फाइनल मकाबले में जो किर्गिस्तान के किलाड़ी थे जिनका नाम था अज़द सालिदिनोफ इनको पांच शून से हरा कर यह किताब जीता है भारत को एशियन रेसलिंग चैंपिंशिप में 1993 यानि 1993 देखे दोस्तों इतने सालों के बाद पहली बार सुन्ड पदक मिला है और यह सुन्ड पदक किस न दिलाया है सुनीर कुमार ने और आपको यहाँ पर दोस्तों बतायते हैं कि सुनीर कुमार से पहले ये कारनामा पहलवान पपू यादव ने किया था जैसा कि दोस्तों आप जानते ही होंगे कि दिल्ली में मंगलबार से एशिन कुष्टी चैंपिंशिप शुरू हुई थी और उसके पहले दिन ही भारत का गोल्ड मेडल भारत को मिला सुनीर कुमार ने इसको दिलवाया और पिछले साल भी मनीश ने चीन में हुई एशिन अर्जुन हलाकुरकी ने ग्रीको रोमन कैटेगरी में 55 किलो ग्राम भार वर्ग में ब्रॉंज मेडल जीता है अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ उत्तरप्रदेश सरकार ने वितवर्ष 2020-21 के लिए कितने करोड रुपए का बजट पेश किया है जैसा कि दोस्तों आदेते हैं कि बजट का आगार जो है पिछले साल के मुकाबले इस साल करीब 33,000 करोड रुपए अधिक किया गया है और बजट में नई योजनाव के लिए करीब 11,000 करोड रुपए का प्राहुधान है अयोधिया में उचस्तरिय परेटक अब सरनर्शना के विकास के लिए 85 करोड रुपए की विवस्ता की गई है और जबकि आयोधिया हवाई अड़े के लिए 500 करोड रुपए का प्रस्ताव किया गया है जैसा कि दोस्तों आप जानते ही है कि अब आयोधिया में रामंदिर नर्मान कारे शुरू कर दिया गया है और इसलिए वहाँ पर हवाई अ नर्मान पूरी तरह से हो जाएगा तो वहाँ पर लोगों को आसानी हो पहुशने में इसलिए यह योजना बनाए गई है तुलसीज महारक भवन के नवीन करन के लिए 10 करोड रुपए की विवस्ता बजट में की गई है और जोगी सरकार जैसे मैंने आपका पताए यह चौ के लिए ओन जॉब ट्रेनिंग देने के लिए उन्हें निश्चित अबदी के रोजगार से जोड़ने के उद्धे से मुख्यमंत्री शिक्षिता प्रुट्साहन जोजना की शुरुवात कि गई है इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी सूचना हमारी वेब सायट का होम पेज नजर आएगा इसके बाद आपको करण अफेस के टैप पर जाना है ड्रॉप टाउन में आपको मन्थ वाईस करेंट अफेस मिल जाएंगे जहां आप मन्थ के हिसाब से करेंट अफेस पढ़ सकते हैं जब आप current face टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा अगर आप category wise current face पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी category चूज कर सकते हैं जिसमें latest, national, international, sports, technology और economy जैसी categories मौझूद हैं अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ किस देश ने हाल ही में परमानू शम्ता संपन cruise missile राड इसको अंग्लेजी में अगर देखेंगे तो इसको कहेंगे राड टू तो कौन सा ऐसा देश है जिसने राड टू का सफ़ल परिक्शन किया है तो इसका सभी जवाब है वो है पाकिस्तान option C यहाँ पर दोस्तों आपको बतायते हैं कि 18 फरवरी को 18 फरवरी 2020 की वो तारीक थी जिस दिन पाकिस्तान ने जो है इस missile का परिक्शन किया है उसमें बताया गया है कि जो missile है वो 600 किलोमेटर की दूरी तक हमला करने वाली परमानू शक्ती संपन cruise missile जिसका नाम है राड टू का प्रक्शेपन किया है यह परिक्शन बहुमी और समुदर में हम लोग का नाकाम करने की सेना की शमता बढ़ाने के तोर पर देखा जा रहा है और इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब दोस्तों यही सीधा सा हुआ कि यह जो cruise missile है वो हवा से बहुमी और हवा से समुदर पर ह किस देश के राश्पती के रूप में अश्रफ गनी ने दूसरे कारकाल को हासिल किया है। हुआ है अफगानिस्तान दोस्तों आपको बता दें यहाँ पर कि 28 सेप्टेंबर 2019 को चुनाव हुए थे और उनके नतीजे जो है उसको उसको तो ऐसा रोक लगा गया था क्योंकि जो अश्रफ गनी के प्रतिद्वन्दी थे जाने की अश्रफ गनी के जो सामने थे उनका नाम में धानली के आरूब लगाए थे और इसी के चलते फिर जो है वोटों की गिंती दुबारा से की गए और इसके करण परणाम में तकरीबर पांच महीने की तेरी हो गई है लेकिन उसके बाद अब ये सामने साफ हो गया है कि अश्रफ गनी जो है दूसरी बार अफगानिस्त को मैंने आपको बताया अब्दॉल्ला अब्दॉल्ला उन्हों को जो है महस 49.5 दो प्रतीशत वोट ही मिले थे तो अब जो है अफगानिस्तान के दूसरी बार जो है राश्पती होंगे वो है अश्रफ गनी अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ मुर्दा स्वास कार्ड होता क्या है इसको अंग्रीजी में समझें तो इसको कहते हैं सोयल हेल्थ कार्ड स्की तो ये जो जो जोजना है इसकी शुरुवात जो है करी गई थी 19 फरवरी 2015 को लाजिस्थान में सूर्दगर में और किसकी द्वारा की गई थी ये हमारे जो देश के प्रधानमंत नहीं है श्री नरेंद्र मोदी जी उनके द्वारा मृदा स्वास्तकार योजना की शुरुवात की गई थी तो इस योजना का लक्ष क्या है अब उसको समझते हैं तो अकर लक्ष की बात करें तो देश भर के किसानों को मृदा स्वास्तकार प्रदान किये जाने में राज् उत्पाद कर सकते हैं तो इसके दो फेज़ेस तो हो गए हैं दोस्तों तो पहला जो फेज था उसमें अगर हम बात करें यहां पर 2015 से 2017 की तो इसमें जो है करीब 10.74 करोड कार्ड दिये गए हैं और दूसरे चिर्ण की बात करें यह तो हमने 2019 की इसमें 11.69 करोड जो है कार्ड वित्रित किये गए हैं अब बढ़ते हैं अपने अगले जबाद की तरफ State of India's Birds Report 2020 की अनुसार किस देश में 89 फीसिदी यानि की 79 परसेंट पक्षियों की तादात खटी है दोस्तों यह कोई और देश नहीं है यह हमारा देश भारत यहाँ पे आपको दोस्तों बता देएं कि इस रिपोर्ट में 866 प्रकार के पक्षियों का अध्यान किया गया था और इसमें यहने की लॉंग टर्म रखा गया था तीरगवधी जो थी वो 25 साल की थी और लगू अपती 5 साल के आकड़ों से जटाए गई है और इस रिपोर्ट में 101 प्रजातियों के सनक्षन पर अत्यादिक चिंता जताए गई है देखे दोस्तों यह बहुत बड़ा नंबर है और उसकी जो स्थिति है वो स्थिर बताई गई है वैसे आपने देखा होगा यह महसूस भी किया होगा आपने आसपास जो है अब जो गौरियां है वो काफी कम देखती है जैवेवित्ता के लिए मशूर पश्चिमी घाटों पर साल 2000 से पक्षियों की तादात में 75% तक कमी कॉप 13 वो भी जो है हमारे देश में 15 से 22 फरवरी के बीच में हो रहा है कंड़र कराया जा रहा है उसके बारे में मैंने बात की थी आप से और हमारे जो देश के प्रधान मंत्री है श्री नरेंद्र मोधी ने उन्होंने हाली में वीडियो क्वर्ण से के माध्यम से गांधि की गई है और इसी की रिपोर्ट के जरिये यह बताया गया है अब बढ़ते हैं हमने अगले सबाद की तरफ राजितान के किस शहर में प्रधान मत्री वसर बीमा योजना पर चौते राश्ट्री समयलन का आयोजन किया गया है इसका सही जवाब है वो है उदैपुर आप्श सलिया था इसमें अनाबाड आर बी आई बीमा कामने आदी ने सलिया था प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना को अठारा फरवरी दोहजार सूला को लांज किया था और इस योजना के अंतरगर खरीब फसल के लिए किसानों को केवल दो प्रतीशत का प्रीमियम याने की 2% का प्रीमियम ही देना पड़ता है जबकि रभी फसलों के लिए ये प्रीमियम देडर प्रतीशत याने की 1.5% होता है यहां बहुत आपको दोस्तों इस जोजना के उदेश के बारे में थोड़ा बता देते हैं की तो इस का उदेश जो है वो ये है कि प्राकरतिक आपता, कीडे और रोग की वज़ा से सरकार द्वारा अधिसूचित फसलों में से किसी को नुक्सान की स्थितिये में किसानों को बीमा कवर और वितिय साहता दिया जाता है और किसानों की खेती में रूची बनाये रखने के लिए प्रयास किया जाते हैं कि और उन्हें स्थाई आमधनी उपलब्द कराई जासके sociais के और साती साहत किसानों को क्रिशी के में इनोवेशन इवं आधुनिक पदत्यों को अपनाने के लिए प्रorta साहित किया जाता है इस और जो है योजना केता है दो और क्रिशी चेतर में रिंड की उपलम्ता सुनेशित किया जाता है अब आरते हैं अपने अगले सवाब की परफ लाइनल मेसी और किसने संयुकत रूप से लॉरी जवर्ट स्पोर्ट्समेन आफ दे यर अवाड दो हसार पीस का परफकार जीता है यहाँ पर दोस्तों आपको पता देते हैं किसका जो सही जवाब है वो है लुईस हैमिल्टन दोस्तों हमने आपको याद होगा कि पिछले वीडियो में जो सवार आपसे पूछा था वो भी इस इवेंट के जरीए पूछा था कि किस खिलाडी को जो है स्पोर्टिंग मॉमेंट दो हजार दो हजार पीस का पुरसकार दिया गया है उसके बारे में भी आगे बात करेंगे अगला ही सवार है उसके बारे में तो पहले आपको मैं इसके बारे मता देता हूँ कि इन पुरसकानों का जो है वो 20 वर्षों के इतिहास में ये पहला मौका है जब दो दिगज खिलाडियों को ये सन्यूक ट्रूप से अवार्ड जा गया है कौन है ये खिलाडी पहले तो मैंने आपको बताया मैसी हैं मैसी को दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि ये अरजिंटीना के फुटबॉल प्लेयर हैं काफी मशूर प्लेयर हैं और इनको कई बार काफी सारे अवार्ड से समानित किया गया है इसके बारे में भी हम चर्चा कर करते रहते हैं साथी साथ लूइस हैमिल्टन जो दूस्ते खिलाड़ी हैं इनको मिला है तो लूइस हैमिल्टन जो है फॉर्मूला वन रेस में के खिलाड़ी हैं और इन्हों ने भी काफी जादा जो है आवार्ड जीते हुए हैं अपने लाइफ में लाइफर टाइम में ज और यह जो अब आयोजन था वो खेव की दुनिया के खिलारियों और टीमों को उनकी साल भर की उपलब्दियों के लिए समानित उसमें किया जाता है तो दोस्तों जैसा कि हम अभी पिछले पिछले सवाल से भी यह सवाल है उसमें आप से हमने पूछा था कि लौरी सपोर्टि की दुनिया के भगवान सचिन दंदूलकर इनको यह अवर्ड दिया गया है और आपको बढ़ा देते हैं कि यह समान जो है सचिन दंदूलकर के प्रशंसकों के वोटू की अधार पर इनको मिला है यह पुरसकार के लिए सचिन दंदूलकर समेट 20 दावेदार ओर थे और इस चिंदनलकर को लॉरिस स्पोर्टिंग अमोमेट आवार्ड 2020 के लिए विजेता बनने कीव कोषणा की थी, स्टेज पर वो मौजूद थे और यह आवार्ड पहली बार 25 मई 2000 को दिया गया था इसमें 13 अलग अलग कैटेगरी से आवार्ड दिये जाते हैं आपको यहाँ पर यह भी पता देते हैं दोस्तों कि यह आवार्ड जो है हुए थे जर्मनी में वहाँ की जो राजधानी है जिसे कहते हैं बरलिन वहाँ पर यह आवार्ड कंड़र कराए गये थे दोस्तों अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर देना है किस देश के राश्पती ने पाकिस्तान में जम्मू कश्मीर को लेकर भारत की नीटी की आलोशना की है आपके आप्शन्स हैं रूस, तुर्की, अमेरिका या पिर अफरीका आप दोस्तों अपने जवाब हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर दीजे यह वीडियो आपको बसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें इस वीडियो को शेर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है दोस्तों तो जरूर सब्सक्राइब करें